मेरा यही रिक्वेस्ट उनसे कि आप मुझे कोई फुटेज दिखा, ऐसा कोई हार्ड एविडेंस दिखा जिससे मैं ये समझूं कि मेरे बच्चे ने ऐसा कुछ किया है। जब तक ना मुझे कोई हार्ड एविडेंस मिलेगा तब तक मैं यही कहूँगा कि मेरा बच्चा बेकसूर है।
चंद रोज कबल जम्मू के नानक नगर इलाके में J and K bank ATM guard के मुबैना कत्ल का वाकया पेश आता है, जिसके फौरन बाद जम्मू पुलिस ने इस मुबैना कत्ल के इल्जाम में दो मुश्तबा नौजवानों को गिरफ्तार करने का दावा किया। गिरफ्तार किए गए दोनों नौजवानों का ताल्लुक शुमाली जिला Bandipora के अष्टेंगो इलाके से बताया गया। इस मामले में जहां जम्मू पुलिस ने केस दर्ज करके मजीद तहकीकात शुरू कर दी है, वहीं आज इन नौजवानों में से एक विकास बशीर नामी नौजवान के वालिद ने पुलिस और इंतजामिया से अपील की है कि वो इस मामले में जल्दबाजी न करें, बल्कि साफ सुथरी और गहरी तहकीकात करके मामले से जुड़े तमाम हकाइक लोगों के साथ साथ अहले खाना तक भी पहुंचाए। वहीं दूसरी जानिब कुछ और मकामी लोगों ने भी पुलिस और हुकूमत से अपील की है कि वो इस मामले में नेक नियति से तहकीकात करके अहले खाना के साथ इंसाफ करें।
देखिए सर, मैं कश्मीर में बैठा हूँ अपने गाँव में। हमने अभी जो कुछ भी सुना है वो तो न्यूज़ के थ्रू मैंने सुन लिया। अभी मुझे कोई हार्ड सबूत मेरे पास ऐसा कुछ नहीं है कि इस बच्चे ने कुछ ऐसी कोई गलती की है जैसे कुछ मीडिया में आ रहा है। मेरा यही रिक्वेस्ट उनसे कि आप मुझे कोई फुटेज दिखा, ऐसा कोई हार्ड एविडेंस दिखा जिससे मैं ये समझूं कि मेरे बच्चे ने ऐसा कुछ किया है। जब तक ना मुझे कोई हार्ड एविडेंस मिलेगा तब तक मैं यही कहूँगा कि मेरा बच्चा बेकसूर है, उसने ऐसा कुछ नहीं किया है। और जिसका मैं ये आपके वसातत से ये बताना चाहता हूँ कि जो मर्डर हुआ है वहाँ पर एटीएम गार्ड का, मैं उसकी फैमिली के साथ बराबर उनके गम में शरीक हूँ। मैं जानता हूँ कि उनकी फैमिली पर क्या बीत रही होगी इस वक्त, उनके बच्चों पर, उसकी माँ पर, उसकी बीवी पर। मेरा फुल्ली कोऑपरेट है, उन कोऑपरेशन मैं उनके साथ करता हूँ। लेकिन मैं उनको भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि अभी आप ऐसा कोई डिसीजन मत लीजिए प्लीज़, जिससे कि इस मेरे इस बेटे विकास की या इसके साथ जो दूसरे हैं उनकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाए। आप सोच समझ कर ठंडे दिमाग से, मैं पुलिस को रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इन्वेस्टिगेशन कीजिए, कोई शक नहीं है। आप इनको कोर्ट भेज दीजिए, अगर इन्होंने गुनाह किया तो उस कोर्ट इनको सज़ा देगा ज़रूर, अंडर रूल्स, कानून के तहत जो इनका सज़ा हक बनता है वो दे दी। लेकिन प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि ऐसा कोई स्टेप मत उठाए जल्दबाजी में, जिस तरह अभी जल्दबाजी में पिछले अभी दो दिन पहले उठाया गया कि इनको डिक्लेयर किया गया कि इन्होंने कत्ल किया है। प्लीज़ ऐसा कोई डिसीजन फिर दोबारा न ली जाए लिया जाए जिससे इनकी बर्बाद ज़िंदगी बर्बाद हो जाए। तो जम्मू में रुक गए, जम्मू से वो अपोलो हॉस्पिटल में जाते थे, थोड़ा थेरेपी का मामला था, थेरेपी डालने के लिए वहाँ अपोलो हॉस्पिटल जम्मू में उसका रिकॉर्ड बाज़ाब्ता है।
विकास ऐसा लड़का नहीं था जो ऐसा कोई स्टेप उठा सकता है या उसके साथ जो दूसरा लड़का है वो भी ऐसा, वो डॉक्टर है, वो दूसरा लड़का क्या कत्ल कर सके, वो तो डॉक्टर है, वो तीन साल से हरियाणा में डॉक्टरी कर रहा है, बी एम ए डॉक्टर है वो। उसकी मिसेस जो है वो वहाँ इन सर्विस है, अच्छी खाली सी रॉयल फैमिली है, मैं भी अच्छा खाता पीता घर वाला हूँ, उनको पैसे की कोई ज़रूरत नहीं है कि वो एटीएम जाकर लूट खसूट करे या पैसा लूटे। एटीएम में एक टक्का का भी की भी चोरी नहीं हुई। हाँ मैं मानता हूँ एटीएम गार्ड अंदर मरा पड़ा था, लेकिन ये देखना है कि मारा उसको मारा किसने, मारा कैसे, अभी तक ये डिक्लेयर नहीं है। मैं यही कहता हूँ कि आप हमें दिखाओ कि हमारे बच्चे उनको मार रहे थे या नहीं, जैसी उनकी फैमिली वाले भी डिमांड कर रहे हैं। और क्या कह सकता हूँ, एक बेबस बाप यहाँ कश्मीर में बैठा, मैं इतना ही कह सकता हूँ।
जहाँ तक as a teacher of Vikas कहूँगा, मैंने उसको पढ़ाया है, वो एक बहुत ही होनहार और एक बहुत ही ज़हीन तालिब इल्म थे। और not only in education, he was excellent in everything. और ख़ासकर उसका इंटरेस्ट जो था वो स्पोर्ट्स में ज़्यादा था। तो स्पोर्ट्स में अ, मैं उसने, आपको पता ही है, वॉको में गोल्ड मेडल अचीव किया है। और जिस वक्त उसने गोल्ड मेडल अचीव किया था, डिस्ट्रिक्ट Bandipora की एडमिनिस्ट्रेशन से लेकर पूरे जे एंड के की एडमिनिस्ट्रेशन ने उसकी सराहना की थी, उसको दाद तहसीन दिया था। और जिसकी वजह से इनके घर में भी एक खुशी का माहौल था। और आप देखिए, आप एज मीडिया वाले भी यहाँ से देख सकते हैं कि इसका घर में कितना अच्छा खासा मिजाज है। एक एफ्लुएंट फैमिली है, कोई एरी गहरी फैमिली नहीं है कि उसको पैसे की ज़रूरत पड़ी। जैसे कि पुलिस के स्टेटमेंट ने कहा कि वो लूटने आए थे एटीएम। और आप देख सकते हो कि किसी तरीके से उनके पास अगर पैसे की कमी होती, वो एक मैं एज अ टीचर उस पेन को फील करता हूँ कि वो एक काबिल और ज़हीन स्टूडेंट थे। और वो एक किसी सामान से, साजो सामान से लेस होके अपने चेहरे को कवर किए हुए वो चले जाते और उनके हाथ में कुछ असला भी होता, जिससे वो एक एक प्लान्ड, प्री प्लान्ड एक्टिविटी करके, कोई एटीएम लूटना एक छोटे बच्चे का काम नहीं होता है। इसके पीछे कम से कम उन्होंने कुछ एक्टिविटी तो की होगी, ऐसे तो किया होगा कि कुछ नहीं है, चलो सोच के उनके पास ना तो असला निकला है ना कुछ ऐसा निकला है जिसकी वजह से वो पकड़े जा सकें। अब ये चीज़ है कि जहाँ से मैं एज अ टीचर उसकी पेन फील कर रहा हूँ, वो ये है कि he was a very very intelligent boy and not only, as I said, not only in studies, but he was very much interested in sports. He wanted to represent India at the national level. अब इस बच्चे का मिजाज देखिए जो एक नेशनल लेवल प्लेयर बनना चाहता है, क्या वो अपने करियर को किसी का मर्डर करते हुए तबाह कर सकता है?
एक घंटे में
एक घंटे में अपने सारे ड्रीम्स को एनिहिलेट कर सकता है वो ऐसे? और not only कि अपने ही ड्रीम्स और अपने जिस फादर ने उसकी परवरिश इतने नाजो नाम से की हो और इतने अच्छे तरीके से की हो, क्या वो एक अपने करियर के साथ साथ अपने घर वालों को बर्बाद होता देख सकता है?
नेक्स्ट वन डॉक्टर करता है, नेक्स्ट
Not at all.
Um, and the second person who is an accused, he is BVSc surgeon, and he also belongs to a very a very affluent family, right? And uh, उसका जो uh, उसके जो मदर का बैकग्राउंड है माशाल्लाह एफ्लुएंट है, वो घर में वो एम्प्लॉई है, वर्किंग लेडी है, इन विकास के बाप भी एम्प्लॉई है, वर्किंग फादर है वो। और आप देख रहे हैं कि एक वेल ऑफ फैमिली से बिलोंग करते हैं, उनके घर में पैसे की कोई कमी नहीं थी जिसकी वजह से वो जाते और एटीएम गार्ड सिक्योरिटी का मर्डर करते और उसके बाद एटीएम लूटने की कोशिश करते। और जहाँ तक विकास को मैं नहीं बल्कि पूरा ये जो एरिया जानता है, वो एक काबिल, ज़हीन और एक शरीफ मिजाज का बंदा, हर एक बंदा उसके आ, कल मैं उसके साथियों से बात कर रहा था, जो उसके साथी वो भी मेरे स्टूडेंट्स रहे हैं, वो बहुत रो रहे थे और एक ने मुझे बता दिया कि मैं मैं सो नहीं पा रहा हूँ, मुझे वो हलूसिनेशंस आते हैं विकास की याद में, मैं बिल्कुल सो मैं खा नहीं पा रहा हूँ, इनकी फैमिली ने कुछ नहीं खाया है तब से। तो ये आप समझ सकते हैं कि एक ऐसा डोसल मिजाज का इंसान आ, किसी का मर्डर कर सकता है और वो भी आ, फिर इसको आ, और हाँ एक और इम्पॉर्टेंट बात मैं कहना चाहूँगा, had they murdered the person, मतलब हम तो we share the grief of the bereaved family, लेकिन अगर उन्होंने उसका मर्डर किया होता, why didn't they flee from the spot? वो तो कर सकते थे ये, एटलीस्ट तो कर सकते, जो बंदा मर्डर करेगा वो उस जगह तो उसको तो सुकून नहीं आएगा ना, तो वो तो लोकेशन चेंज कर सकता था, but they didn't do it because they had not actually. We don't know what is the story, but we request the department of police to give them the fair trial, investigate कीजिए and make every footage that is available with you, make every evidence that's available with you public,
उसकी माँ चार उसकी माँ चार दिन से गेट पर वेट कर रही है मुलाकात के लिए।
right? उस चीज़ को आप पब्लिक कीजिए और uh, अगर वो अक्यूज्ड पाए जाते हैं, you carry on with the course of the law, जो आपका लॉ डिमांड कर रहा है, you just carry on with that. But if they are proven innocent and if, if ha- it happens after the gap of five years or six, year, six years, their careers are totally annihilated, right? वो तो कंप्लीटली uh, इनके लिए कैलामिटस कैलामिशस होगा, राइट? और uh, मैं आपसे यही आपकी मीडिया KASHMIR CROWN जो है, जेके अपडेट्स इस वक्त हमारे पास जुड़े हुए हैं, आपके मीडियम से मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा पूरे स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन से, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से, कि एक तो इनको मुलाकात दीजिए, उनसे बात करने का मौका इनको दीजिए, एक मौका दीजिए और इसमें इनके लिए एक फेयर ट्रायल चला दीजिए और जो भी आपने एविडेंसेस किए हैं उनको पब्लिक कीजिए ताकि इनको भी सुकून खाते भी नहीं।
को बच्चों से मुलाकात बच्चों से मुलाकात मुलाकात
यहाँ पे एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम यह है कि पब्लिक ओपिनियन जल्दी क्रिएट होता है नेगेटिवली, क्योंकि जब तक एविडेंसेस सामने नहीं आती हैं लोगों के। अब प्रॉब्लम यह है कि अगर एविडेंसेस नहीं है, लोग अपना पब्लिक ओपिनियन दे रहे हैं कि हैंग देम, बट इनकी इनकी माँ का वो ऑलरेडी हार्ट पेशेंट है, उनका हार्ट अटैक हो सकता है, इनका हार्ट अटैक हो सकता है, पूरी भी पूरी फैमिली कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो सकती है, है ना? तो आपके मीडियम से मैं ये कहना चाहूँगा कि आप इनको मुलाकात का मौका दीजिए और एक फेयर ट्रायल इसमें कर दीजिए।
इनको मुलाकात मुलाकात दे दीजिए।
Thank you.
मुल्क किस तमीरस तरक्की मज इश्तराक तुहंदिस प्रत कदमस पे तुहंद हमसफर कश्मीर टर्बो टीएमटी सरिये चाहे बुनुल यीतन या तूफान महफूज रोजिव तुह तो तुहंद मकान पाननविव तुहंद पनुन कश्मीर टर्बो टीएमटी सरिये ट्रस्ट एंड रिलायबिलिटी।